हाँ तो गाई जाज है हमारी चैनल के सबसे इजी फोटो एडिटिंग टूटोरियल होनी वाली है क्योंकि इस फोटो को हम लोग विल्कुल टूइस टेप में एडिट करने वाला है तो इस वीडियो में काफी ज़्यादा मजा आने वाला है तो अभी इस वीडियो को लाइक कर कर दिजेगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना स्नफ सीड एप को ओपन करने बाद आपनों के सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिख जाएगा तो सिंप्ली आप लोग इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देनी है क्लिक करने बाद आप जिस भी फोटो को ए मैं इस वाली फोटो को एडिट करना चाहता तो इसे मैं यहां से इसे ले लिएँगा दर गाज लेने बाद अपनी फोटो को कुछ नहीं करना आपको साइड में एक पैंसल वाला आइकन दिख रहा होगा आपको सिंप्ली इस वाली पैंसल पर क्लिक कर देनी है और ऐसे आपको सामने एक सेच्वेशन को आप्शन मिल जाएगा इसे हम लोग माइनस अंडेट कर देंगे और इतना सारा सेटिंग करने बाद आपको सिंप्ली इस राइट पर क्लिक कर देनी है देना करने बाद आपको उपर साइड में क्रोस तीर का आइकन दिख रहा होगा इस वा आपको सब्सो प्रेंँ होजाने बाद फोटो को कुछ साइब से जूँग करेंगे और अपने सकीन से बल्स नौक यस इसonte को हम लोग रिमूत कर लेंगे केवाल समних से करना है नौकी फूरिय बोडी से तो मैं जल्दी जल्दी से अपने इसकीन से इस इफेक्टर को रिमूब कर लेता हूँ आप लोग भी करिए मेजिक से नहीं इंज्वाई कीजिए दन गैज आपको रिमूब करने हुआ सिंपली आपको इस राइट वाले ओप्शन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने वाद यहां से सिंपली आप लोग बैक हो जाएंगे तो पहला इस टेप आपको यही करना था अपनी फोटो को बेक्ग्राउंड को ब्लेक करना था और फिर इसके बाद आपका सेकेंड इस टेप में क्या करना है सिम्पली इस pencil वा-iken पर क्लिक कर देनी है और ऐसे आप लोग ऊपर आएंगे अप लोग के सामने है currency आप्सान मिल जाएगा तो currency आपने हम लोग क्लिक करेंगे और इस वाले आइकन पर हम लोग क्लिक करके यहां सा simply हम लोग rate को ले लेंगे और rate को लेने गगाद यह जो curve line है इसको हम लोग बीच से कुछ इस टाइप से पकड़ लेंगे और इस सिंपली ऐसे नीचे लाएंगे पूरा नीचे लाके कोने में ऐसे सटा देंगे और फिर इस वाले अगयन पर click करेंगे और यहां से हम लोग blue बले color को ले लेंगे और इसकी जो color line है इसको पकड़ के कुछ इस टाइब से उपर करेंगे then गैज उपर करने बाद आपको क्या करना है simply यहां से right पे click कर देनी है right पे click करने बाद उपर side में cross तीर के icon पे हम लोग click करेंगे करेंगे और कर पे किलिक करेंगे हम लोग brush को यहां से ले लेंगे then गैज brush को लेने बाद यहां से size आपका 100 हो जाएगा और नीचे side से कुछ इस टाइब से हम लोग इस पे color चड़ाएंगे then गैज इतना करने बाद आपको यहां से size को zero कर लेना है और अपनी skin पे जो color आ गया है इसे कुछ इस टाइब से remove कर लेंगे जैसे कि मैं कर रहा हूं all right guys इतना करने गुए दोस्तों आपको simply start पर click कर देनी है और यहां से वैख हो जानी है फिर से क्या करेंगे दोस्तों हम इस pencil पर click करेंगे फिर curve पर हम लोग click कर देंगे और इस वाले icon पर click करके हम लोग simply यहांसे green को ले लेंगे ग्रीन के लेने गुए सिंपली आपको इस करवा लाइन को पकड़ लेनी है और इससे सिंपली ऐसे नीचे साइड में लेकर आना है तो दोस्तों नीचे साइड में लेकर आ जाएंगे आप लोग सिंपली यहां से और राइट पर क्लिक कर देंगे राइट पर क्लिक कर करेंगे करव वाले क्लिक करके हम लोग सिंपली यहां से ब्रस को ले लेंगे ब्रस को लेने वगा इस वाले आइगन पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहां से साइज को हम लोग जीरो कर लेंगे और अपनी फोटो को कुछ इस टाइप से जूम करेंगे और अपनी हेयर और जो है इसकीन से इस इफेक्ट को हम लोग रिमूब कर लेंगे जैसे कि मैं कर रहा हूं अब लोगों को इतना करने हुआ सिंप्ली इस राइट वाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है और यहां से आप लोग सिंप्ली बैक हो जाएंगे और फिर्चे इस पेंसिल पर हम लोग क्लिक करेंगे और ट्यून इमेज पर क्लिक करेंगे हम लोग और यहां से ब्रैटनेस को हलका सा इंक्रीश कर लेंगे सेचुएशन को भी हम लोग इंक्रीश कर लेंगे Ambience को भी हम लोग Increase कर लेंगे Highlight को हम लोग Minus कर देंगे और इतना सारा सेटिंग करने को बाद दोस्तों आपको इस Right वाले Option पे क्लिक कर देना है और आप लोगों की Photo देखन कलर में Edit हो चुकी है और इस Photo को हम लोग Save करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों नीचे साइट में आपको एक तीर का इकन दिख रहा होगा इस पे हम लोग क्लिक करेंगे और Simply अपनी फोटो को यहां से Export कर लेंगे तो आपकी फोटो जो है सेफ हो चुकी है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा अगर चैनल पर नहीं तो सस्क्राइब भी कर दीजेगा मिलते हैं किसी ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बंदे वात्रम